नमस्कार दोस्तों, हम देख रहे थे मनोविज्ञान के अंदर यूनिट के अनुसार प्रश्न उत्तर, और आज हमारी रहेगी मनोविज्ञान की चौथी यूनिट। दोस्तों फ़ोर्थ यूनिट से रिलेटेड आज टॉप 50 महत्वपूर्ण प्रश्न आज की इस क्लास के अंदर हम देखेंगे। आप अंत तक मेरे साथ बने रहे। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन, कक्षा शिक्षण में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने के किस नियम पर आधारित है? दोस्तों पाठ पाठ प्रस्तावना जो सोपान होता है वो कौन से नियम पर आधारित होता है? प्रभाव का नियम, सादृश्यता का नियम, तत्परता का नियम या साहचर्य का नियम? किस पर आधारित रहता है? तत्परता के नियम पर। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रदाय द्वारा दिया गया था टोलमैन, बंडूरा, थोरनडाइक या कोहलर। प्रेक्षणात्मक जो अधिगम संप्रदाय है ये बंडूरा के द्वारा दिया गया था। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, अधिगम में ने प्रभाव का नियम दिया। प्रभाव का नियम किसने दिया था? थोरनडाइक ने। प्रभाव का नियम किसका है? थोरनडाइक का है। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, ध्यान आकर्षित होने में की भूमिका हो की प्रमुख भूमिका होती है किसकी? उद्दीपन की तीव्रता, उद्दीपन की उपादेयता, उद्दीपन की विश्वसनीयता, उद्दीपन की सक्रियता। ध्यान आकर्षित होने में उद्दीपन की तीव्रता की प्रमुख भूमिका होती है। एक नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच है, एस ओ किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया है? वाटसन, कोपका, कोहलर या गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिकों के द्वारा? गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिकों के द्वारा। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह है, संज्ञान और संवेग के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? सही कथन बताना है। पहला है, संज्ञान और संवेग एक दूसरे से स्वतंत्र प्रक्रियाएं हैं, गलत कथन। दूसरा देखिए, संज्ञान और संवेग परस्पर जुड़े हुए हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, यह सही है दोस्तों। तो सही रहेगा आपका दो नंबर का ऑप्शन यहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सात है दोस्तों, कोलिसिस्टोकाइनिन एक हार्मोन है जिस जिसकी सुई दे दी जाए तो इससे प्राणी में भूख अधिक बढ़ जाती है, भूख और प्यास दोनों में वृद्धि हो जाती है, भूख कम हो जाती है, भूख और प्यास दोनों में ही कमी आ जाती है।
कोलिसिस्टोकाइनिन जो हार्मोन होता है इसकी सुई लगा दी जाए तो भूख में क्या आ जाती है? कमी आ जाती है, भूख कम हो जाती है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, इरोस शब्द संबंधित है किससे? जीवन मूल प्रवृत्ति से, मरण मूल प्रवृत्ति से, भय मूल प्रवृत्ति से या प्राकृतिक मूल प्रवृत्ति से? इरोस जीवन से, जीवन मूल प्रवृत्ति से संबंधित होता है। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है। इससे बालक स्वस्थ रहता है, ध्यान करता है, शीघ्र सीखता है या प्रसन्न रहता है। सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है क्योंकि इससे बालक शीघ्र सीखता है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, परिवेश की वस्तु जिसे प्राणी प्राप्त करने का प्रयास करता है कही जाती है प्रबलन, प्रेरक, उद्दीपक या प्रलोभन। क्या कही जाती है? प्रेरक। परिवेश की वस्तु जिसे प्राणी प्राप्त करने का प्रयास करता है उसको प्रेरक कहते हैं। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन किस अवस्था की विशेषताएं हैं? संवेदनात्मक गामिका अवस्था की, पूर्व संक्रिया अवस्था की, औपचारिक संक्रिया अवस्था की या मूर्त संक्रिया अवस्था की? यह होती है दोस्तों आपके किसकी? औपचारिक संक्रिया अवस्था की। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन है, ये विशेषताएं होती है आपके औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था की। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अध्ययन करने हेतु आंतरिक रूप से उत्प्रेरित करने के लिए कैसे प्रोत्साहित कर सकती है? देखिए, प्रतियोगितात्मक परीक्षण से, व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करने और उनमें निपुणता पाने में मदद देकर। सही रहेगा दो नंबर ऑप्शन यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया होती है प्रेरणा, संवेदना, सीखना या प्रत्यक्षीकरण। कार्य को आरंभ करने, जारी रखने, नियमित करने की प्रक्रिया होती है आपकी कौन सी? प्रेरणा। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, क्रोध व भय, क्रोध व भय किसके प्रकार हैं? किसके? क्रोध और भय ये प्रकार होते हैं आपके संवेग के। दो नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, व्यवहारिक क्षमताओं में वह सापेक्ष स्थायी परिवर्तन जो कि प्रबलित अभ्यास का परिणाम होता है उसे क्या कहते हैं? व्यवहारिक क्षमताओं में वह सापेक्ष स्थायी परिवर्तन जो कि प्रबलित अभ्यास का परिणाम होता है उसे अधिगम कहते हैं। एक नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित है? संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि जो संवेगात्मक अनुभव है वो संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित है? जेम्स लैंग सिद्धांत। पहला ही ऑप्शन सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए। संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित होते हैं? जेम्स लैंग सिद्धांत मानता है ये। नेक्स्ट में चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। प्रगतिशील परिवार, प्रगतिशील परिवारों में बच्चों में अपेक्षाकृत कौन सा प्रेरक अधिक प्रबल होता है? जो प्रगतिशील परिवार होते हैं उनके जो बच्चे हैं उनके अंदर उपलब्धि प्रेरक होता है ना, ये थोड़ा सा प्रबल होता है दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, अभिप्रेरणा वर्णित होती है। अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा वर्णित होती है किसके द्वारा? भावात्मक जागृति के द्वारा। दो नंबर ऑप्शन क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान का दूसरी परिस्थिति में उपयोग करना कहलाता है। क्या कहलाता है? सीखने में स्थानांतरण। दो नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहां पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर बीस, सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय द्वारा दिया गया था। सामूहिक अचेतन का जो संप्रत्यय है ये किसके द्वारा दिया गया था? युंग के द्वारा। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, ने सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय दिया था। अभी अभी हमने देखा है किसने? युंग ने। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। जो पहले हमने देखा था वो सीटेट में आया था बीस नंबर क्वेश्चन, और ये यूपी टेट और आर टेट में आया हुआ क्वेश्चन है। आगे चलिए, प्रतियों का बनते रहना, प्रक्रिया है। प्रतियों का बनते रहना एक प्रक्रिया है। कैसी? संचय ही प्रक्रिया होती है। दो नंबर, सॉरी चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान कौन सा होता है? सामान्यीकरण, विभेदीकरण, प्रत्यक्षीकरण या पृथक्करण। संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान प्रत्यक्षीकरण। तीन नंबर ऑप्शन क्या रहेगा आपका? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कारक जो अधिगम को प्रभावित नहीं करता है, अधिगम को प्रभावित नहीं करने वाला कारक कौन सा है? प्रेरणा, अधिगम विधि, वर्ष का माह, विषय वस्तु की प्रकृति। वर्ष का माह कोई अधिगम को प्रभावित नहीं करता है। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलिए, अधिगम के दो प्रकार है। अधिगम दो प्रकार कौन कौन से हैं दोस्तों? आगमन एवं निगमन। एक नंबर ऑप्शन ये आपका क्या हो गया यहाँ पे? सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, निम्नांकित में से किस मनोवैज्ञानिक को मौलिक व्यवहारवादी के रूप में वर्णित किया जाता है? मौलिक व्यवहारवादी के रूप में पावलो, वाटसन, बांडुरा या स्किनर, किसको वर्णित किया जाता है? स्किनर को। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, ज्ञान विद्यमान है, विश्वसनीयता है तथा इसे प्राप्त करना ही अधिगम है। कौन सा मनोवैज्ञानिक का संप्रति उपरोक्त कथन को अस्वीकार करता है? तो देखिए, संज्ञानात्मक स्वीकार करता है, व्यवहारवाद स्वीकार करता है, मनोविश्लेषणवाद स्वीकार करता है, लेकिन संरचनावाद ये स्वीकार नहीं करता है। तीन नंबर ऑप्शन क्या रहेगा आपका यहाँ पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, आवश्यक रूप से सीखना जुड़ा हुआ है उद्दीपन प्रत्युत्तर से व्यवहारवादी उपागम के द्वारा। आवश्यक रूप से सीखना व्यवहारवादी उपागम से जुड़ा हुआ है उद्दीपन प्रत्युत्तर से। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, अभिकर्मित अधिगम के संप्रत्यय निर्माण में निम्नांकित में से किस विचार का योगदान होता है दोस्तों? किस विचार का योगदान है? थॉर्नडाइक का प्रभाविकता का नियम, स्किनर का सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत, वॉटसन का अधिगम सिद्धांत या फिर पियाजे का सिद्धांत। स्किनर का सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत। अभिकर्मित अधिगम के संप्रत्यय निर्माण से स्किनर का सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत है जो इस विचार का योगदान करता है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 30 की ओर। निम्न में से कौन सा किशोर अधिगमकर्ता के नैतिक विकास से संबंधित नहीं है?
परिवार, विद्यालय, शारीरिक संरचना, सिनेमा एवं पुस्तकें। शारीरिक संरचना अधिगमकर्ता के नैतिक विकास से संबंधित शारीरिक संरचना नहीं है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, अधिगम क्रिया प्रभावित होती है। अधिगम जो क्रिया है वो किससे प्रभावित होती है? विद्यालय के भौतिक पर्यावरण से, विद्यालय के मनोवैज्ञानिक पर्यावरण से, विद्यालय के भौतिक एवं मनोवैज्ञानिक दोनों पर्यावरण से, या उपरोक्त में से कोई नहीं। अधिगम क्रिया प्रभावित होती है विद्यालय के भौतिक व मनोवैज्ञानिक दोनों पर्यावरण से। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखना है। सीखना क्या है? ज्ञान का स्तर, ज्ञान की उष्मा, प्राणी मात्र के व्यवहार में सुधार लाने के लिए या प्राणी मात्र के व्यवहार को प्रेरित करना। सीखना, अगर किसी प्राणी के व्यवहार में हम सुधार लाते हैं तो उसको ही सीखना कहते हैं। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस, कोई भी बालक सीखना शुरू करता है। कोई भी बालक सीखना शुरू करता है कब? जब वो जन्म लेता है तभी से सीखना शुरू कर देता है। तो अपने जन्म से ही कोई बालक सीखना शुरू कर देता है। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? सही है यहाँ पे देखिए आपका कोहलर अंतर्दृष्टि अधिगम, यह सही है दोस्तों। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, क्रिया पर क्रिया प्रसूत साहचर्य मुख्यतः किसकी भूमिका पर बल देता है? अधिगम सामग्री, शिक्षक, वातावरण या पुनर्बलन। क्रिया प्रसूत साहचर्य मुख्य रूप से पुनर्बलन पर बल देता है मित्रों। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, रॉबर्ट गेने के अधिगम अनुक्रम सिद्धांत में अधिगम के प्रकार सम्मिलित है। यह बहुत अच्छा क्वेश्चन है। रॉबर्ट गेने ने अधिगम अनुक्रम सिद्धांत के द्वारा अधिगम के कितने प्रकार बताए? आठ प्रकार बताए थे। दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस, पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को उल्लेखित करने वाली शब्दावली है। अनुप्रतीकात्मक, प्रतीकात्मक, स्कीमा या अहम केंद्रित। संज्ञानात्मक संरचना को पियाजे के द्वारा उल्लेखित करने वाली शब्दावली शब्द है वो है आपका कौन सा? स्कीमा। तीन नंबर ऑप्शन क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोर्नडाइक के सीखने के नियम के अनुसार गौण नियमों में निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है?
जो गौण नियम है थॉर्नडाइक के, उनमें इनमें से कौन सा नियम सम्मिलित नहीं है? देखिए, बहु अनुक्रिया का नियम गौण नियम है, प्रभाव का नियम मुख्य नियम होता है दोस्तों, गौण नियम नहीं है। मानसिक स्थिति का नियम गौण नियम है और आंशिक क्रिया का नियम गौण नियम है। तो दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, निम्न में से कौन सा कारक थॉर्नडाइक के अधिगम से सुमेलित नहीं है? तत्परता, अभ्यास, गुणवत्ता और प्रभाव। तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, गुणवत्ता ये नहीं है दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलिए क्वेश्चन नंबर चालीस, पावलो व स्किनर निम्न में से किससे संबंधित है? पावलो व स्किनर किससे संबंधित है दोस्तों? संरचनावाद, प्रकार्यवाद, व्यवहारवाद या गेस्टाल्ट मनोविज्ञान। स्किनर तो दोस्तों व्यवहारवाद है, तो पावलो भी किससे? व्यवहारवाद से। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, पियाजे के अनुसार किशोरावस्था में संज्ञानात्मक विकास की कौन सी अवस्था प्रारंभ होती है? किशोरावस्था की बात हो रही है तो पूर्व कार्यात्मक अवस्था, औपचारिक कार्यात्मक अवस्था, संवेदीगामक अवस्था या स्थूल कार्यात्मक अवस्था। किशोरावस्था औपचारिक कार्य, औपचारिक कार्यात्मक अवस्था। संज्ञानात्मक विकास की किशोरावस्था में पियाजे के अनुसार औपचारिक कार्यात्मक अवस्था प्रारंभ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, निम्न में से कौन सा ब्रूनर के सिद्धांत में नहीं है? कौन सा नहीं है? नवीन ज्ञान अथवा सूचना का ग्रहण करना, यह तो है। अर्जित ज्ञान का स्थानांतरण यह भी है। ज्ञान की पर्याप्तता की जांच यह भी है। ज्ञान की अपर्याप्तता की जांच ब्रूनर के सिद्धांत में नहीं है। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, निम्नलिखित मनोवैज्ञानिकों के समूह में से कौन सा समूह पूर्ण रूप से संज्ञानात्मक सिद्धांत से संबंधित है? कौन सा है संज्ञानात्मक सिद्धांत से संबंधित कौन सा है? Wertheimer, Bruner, Bandura, Wertheimer, Kohler, पियाजे, Koffka, Ausubel, Bowles, Tolman, Bruner और बांडुरा। तो दोस्तों पियाजे ने तो पियाजे के बारे में तो अभी हमने अभी हमने पढ़ा है, तो बाकी देख लें वर्दाइमर और कोहलर और पियाजे, यह है दोस्तों जो संज्ञानात्मक सिद्धांत से संबंधित है। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से संज्ञानात्मक विकास की कौन सी अवस्था का वर्णन ब्रूनर द्वारा नहीं किया गया था? क्रियात्मक प्रतिनिधान किया गया, प्रतिमा प्रतिनिधान किया गया, इंद्रिय गतिकाल नहीं किया गया, प्रतीकात्मक प्रतिदान इसका भी किया गया, प्रतिनिधान सही रहेगा तीन नंबर ऑप्शन। इंद्रिय गतिकाल इसका ब्रूनर के द्वारा संज्ञानात्मक विकास में वर्णन नहीं किया गया। आगे चलिए नेक्स्ट की ओर, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, देखिए पैंतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम की विशेषता नहीं है? अधिगम व्यवहार में परिवर्तन है, ये तो विशेषता है। व्यवहार में परिवर्तन अभ्यास या अनुभूति के फलस्वरूप होता है, ये भी सही है। व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन होता है, ये भी सही है। व्यवहार में क्षणिक अस्थायी परिवर्तन जो प्रेरणात्मक अवस्था के फलस्वरूप होते हैं, ये गलत है। चार नंबर ऑप्शन अधिगम की विशेषता नहीं बता रहा है, सही रहेगा चार नंबर ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर छियालीस, आदत ज्ञान एवं अभिवृत्तियों का अर्जन कहलाता है। आदत ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन अधिगम कहलाता है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकार्य के अनुसार, कौन सा प्रकार्य के अनुसार अधिगम का प्रकार नहीं है? देखिए कल्पनाशील अधिगम यह प्रकार्य के अनुसार नहीं है, संज्ञानात्मक अधिगम है, निपुणता द्वारा अधिगम है, अभिवृत्त्यात्मक अधिगम है। तो कौन सा नहीं है दोस्तों प्रकार्य के अनुसार अधिगम का प्रकार? कल्पनाशील अधिगम। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर है आपका अड़तालीस, शिक्षण अधिगम प्रबंधन की संगठन अवस्था का कौन सा तत्व नहीं है? देखिए शिक्षण अधिगम प्रबंधन की संगठन अवस्था का तत्व कौन सा नहीं है? कार्य विश्लेषण करना यही नहीं है। समुचित शिक्षण युक्तियों का चयन यह है, समुचित संप्रेषण विधियों का चयन यह भी है, समुचित सर्वे दृश्य सामग्रियों का चयन यह भी है। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट में चलिए, अधिगम का कौन सा सिद्धांत व्यवहारवाद और समग्रवाद का अनोखा मिश्रण होता है? व्यवहारवाद और समग्रवाद का मिश्रण होता है आपका चिन्ह है पूर्णाकार सिद्धांत। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा लेविन के अधिगम संबंधी क्षेत्र सिद्धांत की मुख्य अवधारणा नहीं है? लेविन का सिद्धांत है, जो सिद्धांत है वो है क्षेत्र सिद्धांत, इसकी मुख्य अवधारणा कौन सी नहीं है? देखिए विभेदीकरण, जीवन दायरा, वेक्टर्स और कर्षण और तलरूप। विभेदीकरण नहीं है दोस्तों, एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, निम्न में से कौन सा सहयोगी अधिगम का तत्व नहीं है? सहयोगी अधिगम का तत्व है विषमांग समूह है, समान अवसर है, सामाजिक अंतःक्रिया का अभाव। ये सहयोगी अधिगम कहाँ हो रहा है? तो ये सहयोगी अधिगम का तत्व नहीं है। और सकारात्मक परस्पर आश्रितता यह है। तीन नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। और चलिए मित्रों आज के हमारे अंतिम क्वेश्चन की ओर, निम्न में से कौन सा अधिगम सिद्धांत नैमित्तिक अनुबंधन कहलाता है?
नैमित्तिक अनुबंधन सक्रिय अनुबंधन कहलाता है दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन यहां पर आपका सही रहेगा। तो कुल मिलाकर हमने मनोविज्ञान की यूनिट चार से यहां पर बावन प्रश्न देखे हैं। किसी भी प्रकार का कोई भी आपको डाउट है तो कमेंट करें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दे सभी मित्र। और अभी तक जिन नए साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।